हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel intelligent training academy पर। जैसा कि आप सभी को पता है, अपनी मध्य प्रदेश पटवारी परीक्षाएं चल रही हैं और उसमें हमारा मध्य प्रदेश का MPGK में से नदियों के क्वेश्चंस आपको पता होंगे कि बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। तो आज हम महत्वपूर्ण नदियों से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको आज मैं कराने वाली हूँ, जो आपके अगले शिफ्ट में यानी आपका जो पेपर होने वाला है उसमें आ सकते हैं। तो आप ज़रूर से ही इन्हें याद कर लीजिए। देखिए, यह है अपना चैनल Intelligent Training Academy. अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से। आपके लिए और भी इसी तरीके की वीडियोस आपके लिए यहाँ पर लाई जाती हैं। यहाँ पर मैंने आपको कंप्लीट मैनेजमेंट भी पढ़ा रखा है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हो तो जाकर देख सकते हैं। मैंने कंप्लीट आपको मैनेजमेंट पढ़ाया हुआ है, क्वेश्चंस भी आपको करवाए हुए हैं। ये है ये मैथ की क्लास भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, अगर आपने ये नहीं देखी हो तो जाकर देख सकते हैं। यह है अपना app ITA government job preparation app. ये आपको सिंपली प्ले स्टोर पर मिल जाएगा हमारा ऐप। वहाँ पर जाकर आप mp patwari 2023 की टेस्ट सीरीज़ मिल जाएंगी आपको, वहाँ पर जाकर आप टेस्ट लगा सकते हो अपना। ये है आपकी टेलीग्राम आपका Intelligent Training Academy. अगर आप ज्वाइन नहीं हुए हो तो ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर आपको डेली क्लासेस की पीडीएफ्स मिलती हैं, डेली क्लासेस की नोटिफिकेशन मिल जाती है आपको, एग्ज़ाम नोटिफिकेशन और जो भी इम्पोर्टेंट नोट्स होते हैं आपको वहाँ पर मिल जाएगा। तो देखिए, सबसे पहला आपका क्वेश्चन है, सबसे पहला आपका क्वेश्चन देखिए, किस नदी पर, किस नदी पर दुशाख से बना द्वीप है जिस पर श्री ओमकार मंदाता का मंदिर स्थित है? किस नदी पर दुशाख से बना हुआ द्वीप है जिस पर क्या है, श्री ओमकार मंदाता का मंदिर स्थित है? कौन सी नदी पर है? नर्मदा, सिंधु, कावेरी या फिर गंगा? तो कौन सी नदी पर है आपका? तो ये नर्मदा, नर्मदा नदी पर दुशाख से बना द्वीप है जिस पर श्री ओमकार मंदाता का मंदिर स्थित है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन आपका, पचमढ़ी किस नदी के किनारे स्थित है? आपका जो पचमढ़ी है वो किस नदी के किनारे स्थित है? बेनगंगा, ताप्ती, तवा या फिर नर्मदा? तो आप सभी को पता होगा कि अपने एमपी का, अपने एमपी का एकमात्र क्या, एकमात्र हिल स्टेशन है, एकमात्र हिल स्टेशन है क्या है? पचमढ़ी।
पचमढ़ी आपका एकमात्र हिल स्टेशन है अपने एमपी का। तो ये किस नदी के किनारे पर स्थित है? ये है आपका तवा नदी के किनारे पर। कौन सी नदी पर? तवा नदी के किनारे ये स्थित है। और तवा नदी किसकी सहायक नदी है? तो ये इसकी जो है सहायक नदी है, नर्मदा नदी की सहायक नदी है। अगले क्वेश्चंस की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है आपका कि कुंवारी नदी का उद्गम स्थल निम्नलिखित में से कौन सा है? जो कुंवारी नदी है उसका उद्गम स्थल यानी कहाँ से वो स्टार्ट होती है, उद्गम स्थल उसका कौन सा है? विंध्य कगार के उत्तरी ढाल से, या फिर मुल्ताई के उत्तर पूर्वी में बरधा से, या शिवपुरी पठार से, या फिर परसवाड़ा पठार से। तो कुंवारी नदी का उद्गम स्थान कहाँ से होगा? कुंवारी नदी का होगा आपका शिवपुरी पठार से। अगला क्वेश्चन आप देखें, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में झील संरक्षण प्राधिकरण की स्थापना कब की गई? किसकी? झील संरक्षण प्राधिकरण की स्थापना 2001 में, 2002 में, 2003 में या फिर 2004 में। तो कब की गई थी झील संरक्षण प्राधिकरण की स्थापना? आपके 2004 में की गई थी। कब की गई थी आपकी? 2004 में। और इसका मुख्यालय दोस्तों, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय है भोपाल में। कहाँ पर है ये? भोपाल में ये है। और ये जल संसाधनों के संरक्षण एवं प्रबंधन के लिए एक प्रमुख सलाहकारी संस्था है। क्या है? प्रमुख सलाहकारी संस्था है। अगला क्वेश्चन देखें हम, नर्मदा सोन घाटी कहाँ पर स्थित है? जो नर्मदा सोन घाटी है वो आपकी कहाँ पर स्थित है, पूछा गया है क्वेश्चन। मध्य भारत और मालवा के मध्य में, या रीवा पन्ना और बुंदेलखंड के मध्य में, या फिर मालवा और बुंदेलखंड के मध्य, या मालवा और सतपुड़ा के मध्य में। तो देखिए नर्मदा सोन घाटी जो है आपकी मालवा और सतपुड़ा के मध्य स्थित है। कहाँ पर? मालवा और सतपुड़ा के मध्य में। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, मध्य प्रदेश का कौन सा शहर, कौन सा शहर इंडो गंगेटिक मैदान में आता है? कौन सा शहर आता है मध्य प्रदेश? मध्य प्रदेश का कौन सा शहर है जो इंडो गंगेटिक मैदान में आता है? ग्वालियर, इंदौर, भोपाल या फिर जबलपुर। तो कौन सा आता है? ग्वालियर जो है आपका इंडो गंगेटिक मैदान में आता है।
निम्न में से कौन सी पर्वत श्रेणी, निम्न में से कौन सी पर्वत श्रेणी यमुना और सोन नदी के जल विभाजक का कार्य करती है? क्या करती है? जल विभाजक का कार्य करती है। कौन सी श्रेणी है, कौन सी पर्वत श्रेणी है जो यमुना नदी को और सोन नदी के जल विभाजक, अलग-अलग विभाजक, विभाजन का ये कार्य करती है? तो कौन सी पर्वत श्रेणी है? विंध्याचल श्रेणी, महादेव श्रेणी या फिर कैमूर भांडेर श्रेणी या सतपुड़ा मैकाल श्रेणी? तो आपका सही आंसर है कैमूर भांडेर श्रेणी। ये कैमूर भांडेर पर्वत श्रेणी जो है आपके यमुना नदी और सोन नदी के बीच में क्या करती है? जल विभाजक का कार्य करती है। अगला क्वेश्चन देखें हम। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, जब हार्ड और सॉफ्ट चट्टानें वैकल्पिक व्यवस्थित हों तब नर्मदा और ताप्ती जैसी नदियां इन चट्टानों के माध्यम से प्रवाहित होती हैं और सॉफ्ट चट्टानों को नष्ट करने की वो कोशिश करती हैं। तो इस सुविधा को हम क्या कहेंगे? इस सुविधा को क्या कहा जाता है? ब्लॉक पर्वत, झरने, दरार घाटियाँ या फिर उतार। तो हम इसे कहते हैं दरार घाटियाँ। क्या कहते हैं? दरार घाटियाँ, यानी रिफ्ट, यानी रिफ्ट वैली। क्या कहेंगे इसे? रिफ्ट वैली इंग्लिश में, और दरार घाटियाँ इसे हम कहेंगे। महादेव पर्वत श्रृंखला सतपुड़ा पर्वत विस्तार है। सतपुड़ा पर्वत विस्तार है। महादेव पर्वत श्रृंखला सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला का कौन सा विस्तार है? यहाँ खाली स्थान आएगा, वो बताना है। पूर्वी विस्तार है, उत्तरी विस्तार या पश्चिमी विस्तार या फिर दक्षिणी विस्तार है। तो महादेव पर्वत श्रृंखला सतपुड़ा पर्वत का पूर्वी विस्तार है। कैसा पूर्वी विस्तार है? सबसे ऊंची चोटी कौन सी है आपकी? सबसे ऊंची चोटी है आपकी धूपगढ़। इसकी लंबाई कितनी है? इसकी लंबाई है आपकी 1350 मीटर इसकी लंबाई है। सतपुड़ा श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी, सब सतपुड़ा श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? धूपगढ़ है। क्या है सबसे ऊंची चोटी? क्या है आपकी? धूपगढ़ है। और इसकी लंबाई कितनी है? 1350 मीटर। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम।
शहडोल जिला किस पठार के अंतर्गत आता है? ये आपका मध्य प्रदेश में से ये एक जिले में से एक है ये शहडोल जिला। तो शहडोल जिला किस पठार के अंतर्गत आता है? मालवा पठार के अंतर्गत, बुंदेलखंड पठार के अंतर्गत, बघेलखंड पठार के अंतर्गत या रीवा पन्ना पठार के अंतर्गत। तो शहडोल जिला आपके किसके अंतर्गत आता है? बघेलखंड के अंत पठार के अंतर्गत आता है। आपको याद करते चलना है। आपके क्वेश्चंस की देखें तो ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, बिल्कुल 99% आपके क्वेश्चन आने की संभावना है, क्योंकि पिछले एग्जाम्स में भी आपके नदियों से रिलेटेड क्वेश्चंस आ चुके हैं, तो आप इनको याद भी करते चलिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। मध्य प्रदेश किस द्वीप किस द्वीप का हिस्सा रहा है? आपका मध्य प्रदेश जो है अपना, वो किस द्वीप का हिस्सा रहा है? दक्खन, गोंडवाना, मालवा या फिर तेलंगाना। तो याद रखना है आपको मध्य प्रदेश कौन से द्वीप का हिस्सा रहा है, तो वो रहा है आपका गोंडवाना लैंड का हिस्सा रहा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है आपका क्या कि मध्य प्रदेश की नदियों में गहरी चैनलों का गठन मिट्टी की परत को हटा देता है। मिट्टी की परत को वो हटा देता है। कटाव के इस प्रकार को कहा जाता है, क्या कहा जाता है कटाव के इस प्रकार को? शील कटाव, नाली कटाव, नाले या फिर स्त्री कट कटाव। तो हम इसे कहेंगे किस प्रकार का कटाव है, ये है आपका नाली कटाव। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश की उत्तरी सीमा पर कौन सी नदी है? आपका जो मध्य प्रदेश है वो उसकी उत्तरी सीमा पर आपको कौन सी नदी दिखेगी? देखिए, नर्मदा बहती है, कृष्णा, गंगा या फिर चंबल। तो आपको याद रखना है मध्य प्रदेश की उत्तरी सीमा पर बहती है चंबल नदी। और इसकी लंबाई, चंबल की नदी की बात करें तो इसकी लंबाई लंबाई है दोस्तों नौ सौ पैंसठ किमी, नौ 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 सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी क्या है, लंबाई है। ठीक है, और ये कहाँ से निकलती है चंबल नदी? चंबल नदी आपके निकलती है महू के जानापाव, महू के जानापाव से ये नदी आपकी चंबल नदी निकलती है। और लंबाई हमने देख ही ली है। अगले क्वेश्चंस की तरफ हम बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि ग्रीक विद्वान टॉलमी ने नर्मदा को किस नाम से पुकारा है? जो ग्रीक के विद्वान हैं टॉलमी, उन्होंने नर्मदा को नाम से किस नाम से पुकारा है? हमें वो नाम बताना है। सोमोदेवी, रेवा या मेकलसुता या फिर नामादो, नामादोस। किस नाम से कहा है उन्होंने? ग्रीक विद्वान टॉलमी ने नर्मदा को, तो उन्होंने कहा है नामादोस के नाम से। लेकिन जो नर्मदा है, नर्मदा का एक नाम आपका सोमोदेवी भी है और रेवा भी है, रेवा भी है और फिर आपका मेकल सुता भी है। इसको क्या गुजरात की जीवन रेखा भी कहा जाता है? गुजरात की, गुजरात की जीवन रेखा, जीवन रेखा भी इसे कहा जाता है, कहा जाता है। और इसे किसकी? मध्य प्रदेश, इसे मध्य प्रदेश की जीवन रेखा, मध्य प्रदेश की, की जीवन रेखा भी इसको कहा जाता है। ठीक है, आपको याद रखना है ये क्वेश्चंस। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक मृदा अपरदन, सर्वाधिक मृदा अपरदन किस नदी के द्वारा किया जाता है? नर्मदा के द्वारा, बेतवा के द्वारा, चंबल के द्वारा या फिर सोन नदी के द्वारा। तो किस नदी के द्वारा किया जाता है? इसका आंसर होगा आपका चंबल नदी द्वारा किया जाता है सर्वाधिक मृदा अपरदन। और सर्वाधिक इससे प्रभावित, प्रभावित, सर्वाधिक प्रभावित वाले जिले कौन से हैं? सब प्रभावित जिले, सर्वाधिक, सर्वाधिक प्रभावित, प्रभावित जिले आपके हैं। एक आपका है भिंड, दूसरा है आपका मुरैना। कौन सा? ये दो जिले हैं आपके जो सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं। काय से? सर्वाधिक मृदा अपरदन से ये प्रभावित होते हैं। अगला क्वेश्चन हम देखें, मध्य प्रदेश के बाहर नर्मदा नदी की लंबाई कितनी है? मध्य प्रदेश के बाहर पूछ रहा है, बाहर नर्मदा नदी की लंबाई कितनी है? 240 किलोमीटर या फिर 354 किलोमीटर या 335 किलोमीटर या फिर तीन, 345। तो इसका आंसर है 235 किलोमीटर बाहर नदी बहती है मध्य प्रदेश के बाहर ये नर्मदा नदी बहती है। कहाँ पर? गुजरात में। कहाँ पर ये बहती है? ये बहती है आपकी गुजरात में। दो सौ पैंतीस, दो सौ पैंतीस किलोमीटर, दो सौ पैंतीस किलोमीटर, ठीक है। और मध्य प्रदेश में कितनी है? मध्य प्रदेश में है ये दस सौ सतहत्तर। और बाहर गुजरात में कितनी है ये? दो सौ पैंतीस। यानी इसकी टोटल लंबाई की बात करें तो तेरह सौ बारह किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है। क्या है ये? कुल लंबाई है। इसको नर्मदा की लंबाई को आप याद रखना कि बाहर कितनी है और मध्य प्रदेश में कितनी है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, निम्न में से कौन सी नर्मदा की सहायक नदी नहीं है? कौन सी सहायक नदी नहीं है नर्मदा की? तवा, कनार, कोलार या फिर पूर्णा। तो तवा जो है मध्य प्रदेश जी नर्मदा की सहायक नदी है, कनार भी है, कोलार भी है, लेकिन आपकी पूर्णा, पूर्णा नदी जो है मध्य नर्मदा की सहायक नदी नहीं है। अगला क्वेश्चन हम देखें, उत्तर की ओर बहने वाली नदियां कौन सी हैं? क्या क्वेश्चन पूछ रहा है? उत्तर की ओर बहने वाली नदियां, चंबल, बेतवा, सोन या फिर सभी। तो उत्तर की साइड आपकी चंबल भी बहती है, बेतवा भी बहती है, सोन भी बहती है। यानी क्या होगा आंसर? ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। ये तीनों ही नदी उत्तर, उत्तर में बहती है, ठीक है। पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां, पश्चिम की ओर कौन सी नदियां बहती हैं? चंबल, नर्मदा, सोन या फिर सभी के सभी। क्या होगा? पश्चिम की ओर बहती है आपकी कौन सी नदी? नर्मदा नदी। और नर्मदा नदी जो है, नर्मदा नदी प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र, कौन सा पूर्वी क्षेत्र? पूर्वी क्षेत्र के पर्वतीय, पर्वतीय या इसे कह लें हम तीर्थ स्थान, तीर्थ स्थान, तीर्थ स्थान अमरकंटक, तीर्थ स्थान अमरकंटक से निकलकर ये निकलकर पश्चिम दिशा की ओर, पश्चिम दिशा की ओर पूरे प्रदेश को पार करके, पूरे प्रदेश को, पूरे प्रदेश को पार करके ये कहाँ पर मिलती है? ये आपके मिलती है अरब सागर में। फिर ये नदी मिल जाती है। मैं ये लिख देती हूँ तो आपको पीडीएफ पढ़ने में जो है आसानी होती है। तो कौन सी है पश्चिम की ओर बहने वाली नदी? आपकी नर्मदा है, ठीक है।
देखिए कि दक्षिण की ओर ना बहने वाली नदी, अब क्या पूछ रहा है कि दक्षिण की ओर ना बहने वाली नदी है। देखिए कौन सी नदी, गोदावरी, केन, बेनगंगा या फिर इंद्रावती। तो देखिए आपकी जो केन नदी है, केन नदी आपके दक्षिण की ओर नहीं बहती, ये बहती है आपके उत्तर की ओर, उत्तर की ओर ये बहती है। और इसकी उद्गम स्थल, उद्गम स्थल की बात करें तो ये कहाँ से निकलती है, ये आपके निकलती है विंध्याचल, विंध्याचल पर्वत से ये नदी निकलती है, ठीक है। और ये कहाँ पर, ये कहाँ पर जाकर मिल जाती है, कौन सी नदी में, कौन सी नदी, यमुना नदी में ये क्या हो जाती है, जाके मिल जाती है, ठीक है। कहाँ पर, कहाँ पर, उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में ये नदी यमुना नदी में, उत्तर प्रदेश में यमुना नदी में ये मिल जाती है और ये उत्तर की ओर बहती है। जबकि गोदावरी, बेनगंगा और इंद्रावती ये आपकी दक्षिण की तरफ बहती है, लेकिन केन गंगा उत्तर की तरफ बहती है, ठीक है। आपको याद रखना है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, नर्मदा नदी जो है उसका उद्गम स्थल है। हम सभी को पता है इसका आंसर। तो देखिए कौन सा होगा नर्मदा नदी का उद्गम स्थल, अमरकंटक, जानापाव पहाड़ी, कैमूर पर्वत या महेश्वर। तो हम सभी को पता है कि नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है, अमरकंटक है। और कौन से जिले में, अनूपपुर जिले में, अनूपपुर जिले में जो अमरकंटक नामक स्थान है वहाँ से ये निकलती है और ये नदी बहती है आपके पश्चिम की ओर। किसकी ओर ये बहती है, आपकी पश्चिम की ओर ये नदी बहती है। और कहाँ पर जाके मिल जाती है, गुजरात में जो भरूच जिले के, जो भरूच जिला है आपका, भरूच जिले के पास, भरूच जिले के पास ये गिर जाती है आपकी खंबात की खाड़ी में। कहाँ पर, खंबात की खाड़ी में ये गिर जाती है। गुजरात में है ये, गुजरात में भरूच जिले के पास खंबात की खाड़ी में आपकी ये नदी गिर जाती है, नर्मदा नदी। और कहाँ पर है इसका उद्गम स्थल, हम देख चुके हैं अनूपपुर जिले के अमरकंटक नामक स्थान पर, ठीक है। आपको ये भी याद रखते चलना है, नर्मदा, नर्मदा नदी से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पूछे जा सकते हैं, तो नर्मदा नदी से रिलेटेड क्वेश्चन आपको याद करने ही पड़ेंगे। तो देखें अगला क्वेश्चन आप।
देखिए, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल अमरकंटक में कहाँ स्थित है? अमरकंटक में कहाँ स्थित है? नर्मदा नदी का उद्गम स्थल अमरकंटक में कहाँ स्थित है? विंध्याचल पर्वत श्रेणी में, कांकरी बारडी में, पहाड़ी में या कैमूर पर्वत श्रृंखला या इनमें से कोई नहीं। तो कहाँ पर है अमरकंटक में? ये विंध्याचल पर्वत श्रेणी में है। कहाँ पर है? विंध्याचल पर्वत श्रेणी में है। और ये कैसे बहती है, किधर की ओर? तो ये बहती है आपकी पश्चिम की तरफ, पश्चिम की तरफ बहती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि कपिल धारा, कपिल धारा स्थित है, जो जलप्रपात है कपिल धारा, ये स्थित है महानदी पर, नर्मदा पर या चंबल नदी या बेतवा नदी पर। तो कपिल धारा आपकी नर्मदा नदी पर स्थित है। कहाँ पर? नर्मदा नदी पर जो है स्थित है कपिल धारा, विंध्यन पहाड़ी में, अमरकंटक की श्रेणियों में ही स्थित है। कहाँ पर? अमरकंटक की वो श्रेणियाँ हैं उन्हीं में ये स्थित है। और ये जलप्रपात आपका, ये जलप्रपात कहाँ पर? जो नर्मदा नदी का, नर्मदा, नर्मदा नदी का, नर्मदा नदी के उद्गम, उद्गम स्थल, उद्गम स्थल से, उद्गम स्थल से सिर्फ और सिर्फ कितने? आठ किलोमीटर की दूरी, आठ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ठीक है, कपिल धारा कहाँ पर? नर्मदा पर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। प्रदेश की चंबल नदी निम्न जिलों में से किसे नहीं छूती है? किसको नहीं छूती है चंबल नदी? रतलाम जिले को, मंदसौर जिले को, जबलपुर जिले को या उज्जैन जिले को? रतलाम को ये छूती है, मंदसौर को छूती है, उज्जैन को छूती है, लेकिन आपके जबलपुर, जबलपुर जो जिला है इसको ये चंबल नदी नहीं छूती है। और मध्य प्रदेश की प्रमुख नदियों में से एक नदी कौन सी भी है? चंबल नदी भी आपकी एक मध्य प्रदेश की प्रमुख नदी भी है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। चंबल नदी मिलती है आपकी, चंबल नदी कौन सी नदी में, कहाँ पर जाकर वो मिलती है? नर्मदा नदी में, गंगा नदी में या प्रशांत महासागर में या फिर यमुना नदी में? तो चंबल नदी आपके यमुना नदी में जाकर मिल जाती है, जो कि इटावा से 38 किलोमीटर दूर है। कौन सी? यमुना नदी, और उसमें जाकर ये मिल जाती है। चंबल नदी का उद्गम स्थान कहाँ पर है चंबल नदी का? तो ये है आपका महू के पास जाना पाव, वहां से ये नदी निकलती है। वहां से ये नदी क्या है? निकलती है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कौन सा कहता है आपका, क्या कह रहा है कि चंबल चंबल नदी पर बनाए गए बांध में नहीं है। चंबल नदी पर जो बांध बनाए गए हैं उन बांधों में नहीं है। कौन सा बांध आपका? गांधी सागर, राणा प्रताप सागर, राजघाट बांध या जवाहर सागर बांध। तो गांधी सागर, राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर, ये बांध तो आपके चंबल नदी पर बनाए गए हैं, लेकिन राजघाट बांध जो है आपका ये बनाया गया है आपके बेतवा नदी पर। कहाँ पर? बेतवा नदी पर ये बांध बनाया गया है। ठीक है, आपको याद करते चलना है साथ में। अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। क्या कहता है आपका अगला क्वेश्चन? दक्षिण की ओर बहने वाली नदी पूछी गई है कि इनमें से बताना है दक्षिण की ओर बहने वाली नदी कौन सी है। सोन नदी, बेनगंगा नदी, चंबल नदी या फिर ताप्ती नदी। तो दक्षिण की ओर कौन सी बहती है? बेनगंगा नदी। बेनगंगा नदी कहाँ से निकलती है, इसका उद्गम स्थान कहाँ से है? तो ये है आपका, ये है आपका सिवनी से। ठीक है, कौन से पठार से निकलती है? ये पठार से निकलती है, तो पठार का नाम होगा आपका पारस, पारस पाड़ा पठार, जो कि कहाँ है? सिवनी में है, सिवनी में है। और ये वहाँ से इसका उद्गम स्थल है। मैं लिख देती हूँ उद्गम, उद्गम, उद्गम स्थल है। ठीक है, कहाँ से निकलती है आपके पारसवाड़ा पठार से, जो कि कहाँ है? सिवनी में है। और ये बहती है दक्षिण की ओर। हम देख चुके हैं कि ये कहाँ से बहती है, ये बहती है आपकी दक्षिण की ओर। और मिलती कहाँ पर है? मिलती, मिलती कहाँ पर है? ये मिल जाती है आपकी गोदावरी नदी में। कहाँ पर? गोदावरी नदी में ये मिल जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन कहता है आपका कि झाबुआ स्थित है। झाबुआ जो जिला है वो कहाँ पर स्थित है, किस नदी के किनारे? काली सिंध के किनारे पर या फिर बेतवा के किनारे पर, तवा के किनारे पर या नर्मदा के किनारे पर? तो आपको याद रखना है झाबुआ जिला जो है आपका कहाँ पर? नर्मदा नदी के किनारे से का, नर्मदा नदी के किनारे पर ये झाबुआ स्थित है। और झाबुआ शहर मध्य प्रदेश के कौन से पश्चिमी छोर पर, पश्चिमी छोर पर स्थित है प्रदेश के, मध्य प्रदेश के कहाँ पर? पश्चिमी छोर पर ये जो है झाबुआ जिला स्थित है, जहाँ से नर्मदा निकलकर, जहाँ से, यहीं से क्या होती है, नर्मदा निकलती है और निकलकर कहाँ पर फिर वो गुजरात में प्रवेश करती है। कहाँ पर करती है? गुजरात में। फिर ये यहीं से प्रवेश करती है झाबुआ जिले से। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या है कि गंगा नदी में मिलती है, गंगा नदी में कौन सी नदी मिलती है? चंबल, बेतवा, सोन नदी या हरसो नदी? तो कौन सी गंगा नदी में मिलती है आपकी? सोन नदी। सोन नदी कहाँ मिलती है आपकी? गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। अगला देखते हैं, देखिए जाना पाव, जाना पाव पहाड़ी जो है से निकलती है, जाना पाव पहाड़ी से निकलती है। कौन सी नदी निकलती है? नर्मदा, चंबल, शिप्रा या फिर महानदी? तो जाना पाव पहाड़ी से मैंने आपको बता ही दिया है कौन सी चंबल नदी निकलती है। कौन सी नदी निकलती है? चंबल नदी निकलती है। और जाना पाव आपके कहाँ है? ये महू नगर में स्थित है। कहाँ पर? महू में ये स्थित है, ये जानापाव पहाड़ी। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि प्रसिद्ध, अगला क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध सांची नगर तट पर स्थित है। प्रसिद्ध सांची नगर, सांची आपके एमपी में जो सांची है वो नगर किस नदी के तट पर स्थित है? बेतवा नदी, नर्मदा नदी, सोन नदी या फिर केन नदी के? तो कौन सी नदी के तट पर है? कौन सी? बेतवा। कौन सी नदी के? ये बेतवा नदी के किनारे पर स्थित है। और सांची में एक बौद्ध स्तूप है, एक बौद्ध स्तूप है जो कि बहुत फेमस है, जहाँ पर बौद्धकालीन समय की जितनी भी शिल्प कला है उन सभी के नमूने आपको वहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो अपने एमपी का फेमस है आपका बौद्ध स्तूप सांची में है जो कि। अगला क्वेश्चन हम देखें, देखिए मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी है। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? चंबल नदी, शिप्रा नदी, नर्मदा या फिर महानदी? तो हम सभी को पता है मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है आपकी? नर्मदा है। इसको क्या कहते हैं हम? प्रदेश की, प्रदेश की जीवनदायिनी, जीवन, जीवनदायिनी नदी भी इसको हम कहते हैं। प्रदेश की जीवनदायिनी नदी भी किसको कहते हैं? नर्मदा नदी को हम कहते हैं। और ये भारत की कैसी है? ये भारत की सबसे, इसको पवित्र नदी के नाम से भी जाना जाता है। क्या पवित्र नदी है ये? भारत की सबसे पवित्र नदी, और ये अन्य नदियों की तुलना में सबसे बड़ी नदी है अपने एमपी की। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि नर्मदा जल में हिस्सा, नर्मदा जल में हिस्सा है, नर्मदा जल में हिस्सा है किस किस राज्य का? मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र का, या फिर मध्य प्रदेश गुजरात, या मध्य प्रदेश राजस्थान महाराष्ट्र, या फिर मध्य प्रदेश गुजरात महाराष्ट्र। तो मध्य प्रदेश जल में हिस्सा है किस किस का? मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान और महाराष्ट्र का। तो ये कितने? चार जिले हैं, चार राज्य हैं, सॉरी राज्य हैं, चार ये राज्य हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में नर्मदा की लंबाई कितनी है? मध्य प्रदेश में नर्मदा की लंबाई देखिए दस सौ सतहत्तर, ग्यारह सौ सतहत्तर, नौ सौ सतहत्तर या फिर एक सौ सत्तर इकहत्तर। क्या होगा? कितनी है नर्मदा की लंबाई? तो दस सौ सतहत्तर इसकी नर-, मध्य प्रदेश में नर्मदा की लंबाई है। और बाहर यानी गुजरात में कितनी थी? दो सौ पैंतीस थी। तो टोटल कितनी है? तेरह सौ बारह किलोमीटर इसकी टोटल लंबाई है बाहर और अंदर की मिला के। तो आपको इसको याद रखना है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। पुराणों में, पुराणों में बेतवा नदी को किस नाम से जाना जाता है? पुराणों में बेतवा नदी को किस नाम से जाना जाता है? बेनगंगा, बेस्था, बेत्रवती या फिर बिथस्था। किस नदी, किस नाम से जानते हैं पुराणों में बेतवा नदी को? तो पुराणों में हमें देखने को मिलता है कि बेतवा की जगह हमें बेत्रवती, बेत्रवत, बेत्रवती शब्द का यूज वहाँ पर हुआ है, तो बेत्रवती नाम हमें वहाँ मिलता है। और ये नदी कहाँ पर है? तो ये नदी रायसेन जिले के कुमरा गांव से निकलती है। कहाँ से? रायसेन, रायसेन जिले के, जिले के कुमरा गांव से, कुमरा गांव से निकलती है। ठीक है, कौन सी? बेतवा नदी। इसको कहते थे पुराणों में बेत्रवती नदी। अगला क्वेश्चन है, देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन देखें हम कि चंबल के उद्गम स्थल पर स्थित प्रसिद्ध मंदिर है। जो चंबल का उद्गम स्थल है वहाँ पर एक मंदिर है बहुत ही फेमस, तो वो कौन सा मंदिर है? जनकेश्वर महादेव, कृष्ण मंदिर, हाटकेश्वर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो चंबल के उद्गम स्थल पर जनकेश्वर, कौन से? जनकेश्वर महादेव का मंदिर है। और चंबल नदी आपके महू के जानापाव पहाड़ी से निकलती है। कौन सा मंदिर है ये देखिए, जनकेश्वर महादेव। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन, चंबल, चंबल निम्न प्रदेश में से होकर बहती है। चंबल नदी है वो इन निम्न में से, निम्न प्रदेश में से होकर गुजरती है। बताना है मध्य प्रदेश राजस्थान, मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश, या मध्य प्रदेश राजस्थान उत्तर प्रदेश, या फिर मध्य प्रदेश राजस्थान नई दिल्ली। तो चंबल कौन कौन सी नदी से बहकर निकलती है आपकी? एमपी से, एमपी से उद्गमित होते हुए एमपी के कौन से जिले, कौन से जिले आपके इंदौर जिले, कौन से इंदौर जिलों जिले से ये निकलती हुई, निकलती हुई राजस्थान में जाती है। राजस्थान, राजस्थान के बाद बहती हुई ये कहाँ पर जाती है? उत्तर प्रदेश, यूपी के इटावा शहर, इटावा शहर, और से कहाँ पर, कहाँ पर मिल जाती है फिर ये यमुना नदी में जाकर ये मिल जाती है। कौन सी? चंबल नदी। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि देखिए अगला क्वेश्चन, शिप्रा नदी का प्राचीन नाम है। जो शिप्रा नदी है उसका प्राचीन नाम क्या है? प्रेक्षा, अवंती, उज्जैन, उज्जवनी या इनमें से कोई नहीं। तो शिप्रा नदी का प्राचीन नाम आपका क्या है? प्रेक्षा है। क्या है? प्रेक्षा है। हमें पुराणों में ये मिला है कि क्या नाम लिखा गया है इस शिप्रा को प्रेक्षा नाम से जाना गया। और ये नदी कहाँ से निकलती है? ये निकलती है आपके इंदौर के काकड़ी, काकड़ी पाड़ा पहाड़ी से, पहाड़ी से ये, पहाड़ी से ये क्या करती है? निकलती है। ठीक है, इंदौर के काकरीबाड़ा पहाड़ी से ये निकलती है। और जो आपका उज्जैन है, उज्जैन है ये तीर्थ स्थल है, अपना तीर्थ स्थल है। यहाँ पर क्या है? महाकालेश्वर, बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग जो है महाकालेश्वर महादेव, उनका मंदिर है जो कि तीर्थ स्थल है। तो शिप्रा नदी के जो कि ये उज्जैन कहाँ पर है? शिप्रा नदी के किनारे पर, शिप्रा, शिप्रा नदी के किनारे पर, शिप्रा नदी के किनारे पर स्थित है क्या? उज्जैन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम।
निम्न में से कौन सी नदियाँ ऐसी हैं जिनमें वर्ष भर पानी रहता है? जिनमें क्या वर्ष भर पानी रहता है? ताप्ती, चंबल, बेतवा या सभी? तो ताप्ती, चंबल और बेतवा इन तीनों ही नदियों में क्या है? वर्ष भर पानी रहता है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि किन नदियों के संगम स्थल को प्राणहिता संगम कहते हैं? क्या कहते हैं? प्राणहिता संगम कहते हैं। नर्मदा तवा को, बेनगंगा वर्धा या काली सिंध चंबल या फिर कुंवारी सिंध। तो किन नदियों के संगम स्थल को कहते हैं हम? किन नदियों के? बेनगंगा और वर्धा के संगम को हम कहते हैं प्राणहिता संगम। और कहाँ पर है याद कर लीजिए, तो ये आपका है महाराष्ट्र में। कहाँ पर? महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किस नदी को नर्मदा अपनी कुंडली में घेरती है? नर्मदा अपनी कुंडली में घेरती है किस किस नदी को? जबलपुर, होशंग, किस किस जिले को? जबलपुर, होशंगाबाद, नरसिंहपुर या फिर मंडला को। तो नर्मदा अपनी कुंडली में किसे भेज, किसे घेरती है? तो ये घेरती है आपकी मंडला में और फिर ये बाद में उत्तर की ओर मुड़ जाती है। देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। नर्मदा मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी है ना। नर्मदा जो है, नर्मदा नदी मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी है और ये भारत में बड़ी नदियों में कौन से नंबर पर है? कौन से नंबर पर है ये भारत में? पांचवी, छठी, सातवीं या आठवीं? तो आपको याद रखना है मध्य प्रदेश की तो ये पहली है, लेकिन भारत की कौन से नंबर पर आती है ये बड़ी नदियों में से? पांचवें नंबर की नदी पर। तो देख लेते हैं पहली, पहले नंबर पर कौन सी आती है? पहले नंबर पर आपकी आएगी साथियों गंगा नदी। दूसरे पर कौन सी आती है? गोदावरी। कौन सी? गोदावरी। तीसरे पर आपकी आती है यमुना, यमुना। उसके बाद चौथे पर, फोर्थ पर आपकी कृष्णा नदी, फिर पांचवें पर आपकी नर्मदा नदी। तो कौन से नंबर की? पांचवें नंबर की ये भारत की सबसे बड़ी नदी है। ठीक है, देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि नर्मदा नदी के उद्गम स्थल से अपने सबसे समीपस्थ जलप्रपात कौन सा है? सबसे समीपस्थ, सबसे बगल में कौन सा है नर्मदा नदी के उद्गम स्थल से?
सबसे समीपस्थ जल प्रपात कपिल धारा, धुआंधार या धुआंधार जलप्रपात, दुग्धधारा जलप्रपात या फिर सहस्त्रधारा धारा जलप्रपात। तो कौन सा है हमने देखा था, तो कौन सा है? कपिल धारा। कपिल धारा जलप्रपात है, वो कितने? केवल आठ किलोमीटर की दूरी पर है। वहीं बात करें हम दुग्धधारा की, तो ये वहाँ से उद्गम, नर्मदा के उद्गम स्थल से दस किलोमीटर की दूरी पर है। और आपका धुआंधार, आपका धुआंधार जलप्रपात जो है ये कहाँ पर है? जबलपुर के पास में। कहाँ पर? जबलपुर के पास है। और ये सहस्त्रधारा, सहस्त्रधारा जो है वो कहाँ पर है? वो आपका है महेश्वर के पास, महेश्वर के पास ये स्थित है। तो देखिए नर्मदा नदी के उद्गम स्थल से सबसे समीपस्थ जलप्रपात आपका कपिलधारा है। तो देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए धुआंधार जलप्रपात जो कि जबलपुर के पास है उसकी ऊंचाई है। हमने देखा था धुआंधार जलप्रपात कहाँ पर है? जबलपुर के पास, और उसकी ऊंचाई कितनी है? पाँच मीटर, दस मीटर, पंद्रह मीटर या फिर बीस मीटर। तो याद करते चलिए आपकी धुआंधार जलप्रपात पंद्रह मीटर की इसकी ऊंचाई है। कितनी? पंद्रह मीटर की। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नर्मदा नदी की कुल लंबाई है, नर्मदा नदी की कुल लंबाई है कितनी? बारह सौ इकतीस किलोमीटर, दस सौ उन्यासी किलोमीटर, तेरह सौ बारह किलोमीटर या बारह सौ तेरह। तो हम सभी को पता है क्या है इसका आंसर। नर्मदा नदी की कुल लंबाई कितनी है साथियों? तेरह सौ बारह है, जो कि आधा हिस्सा गुजरात में इसका बहता, नर्मदा आदि बहती है गुजरात में और फिर मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में कितनी थी? दस सौ सतहत्तर, और इसमें कितनी थी ये? दो सौ पैंतीस में गुजरात में। तो कितने हुए टोटल? तेरह सौ बारह किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चलिए। निम्न में से, निम्न में से नर्मदा की सहायक नदियां कौन सी हैं साथियों? सहायक नदियां हिरन, ऊँटी, हथनी या सभी। तो ये सभी के सभी नर्मदा की क्या है? सहायक नदियां हैं। ठीक है, हिरन, ऊँटी और हथनी ये तीनों ही नर्मदा की कौन सी है? सहायक नदियां हैं। और ये कहाँ से? नर्मदा के दाहिनी तट से मिलती हैं। कहाँ से? दाहिने तट से ये नदियां मिलती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
सरदार सरोवर बहुमुखी योजना का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है? जो सरवार सरदार सरोवर बांध है, उस योजना का निर्माण कौन सी नदी पर किया जा रहा है? कृष्णा, गंगा, ताप्ती या फिर नर्मदा? तो किस नदी पर किया जा रहा है? नर्मदा नदी पर ये किया जा रहा है। अगला देखें, मध्य प्रदेश का मौर्यकालीन सुप्रसिद्ध नगर विदिशा किस नदी के तट पर बसा हुआ है? मध्य प्रदेश में जो विदिशा है वो मौर्यकालीन मौर्यकाल से ही वो बहुत फेमस है। वो किस नदी के तट पर बसा हुआ है आपका विदिशा शहर? पार्वती नदी के किनारे, नर्मदा, बेतवा या फिर काली सिंधी? किस तट पर बसा हुआ है, किस नदी के? तो ये बसा हुआ है आपका बेतवा नदी के। बेतवा बेतवा का हमने कौन एक और नाम पढ़ा था, जिसे क्या पढ़ा था हमने? बेत्रवती नाम से इसको भी हम जानते हैं। किसके? बेत्रवती नाम से। आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन, आखिरी क्वेश्चन होने वाला है आज हमारा। देखें, प्रदेश की कौन सी नदी है जो कि पूर्व से पश्चिम, पूर्व से पश्चिम नर्मदा के समांतर में बहती है? बेतवा, ताप्ती, सोन नदी या फिर शिप्रा नदी? तो कौन सी नदी है जो कि पूर्व से पश्चिम नर्मदा नदी के समांतर में बहती है? तो वो कौन सी है आपकी? ताप्ती नदी। और ये कहाँ जाकर गिरती है, कहाँ जाकर गिरती है? तो बात करें हम इसकी, तो ये खंबात की खाड़ी, कहाँ पर? खंबात की खाड़ी में जाकर ये गिरती है। तो कैसी लगी आपको हमारी आज की वीडियो? तो इसका जवाब हमें कमेंट में दीजिए। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरीके की और वीडियोस मैं आपके लिए लगातार इस चैनल पर लाती रहूँगी। तो इसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए, पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर ये पीडीएफ वहाँ पर डल जाएगी। तो मिलते हैं हम अगली क्लास में, जब तक के लिए आप पढ़ते रहिए और अपनी तैयारी को और भी बेहतर बनाइए। Thank you.